CM जेराम ठाकों ने कहा कि ग्लोबल इंबेस्टर मीट पर्ख हुए खट से अधिक पैसा, पूर कॉंग्रेस सरकार ने उना के पंडोगा में और द्योगे क्षेत्र बिक्सित करने के लिए मिट्टी हटाने के नाम पर ही ख़च कर डाला था, उन्होंने कहा कि यदि कॉंग्रेस मीट पर हुए खट से अधिक पैसा, पूर कॉंग्रेस सरकार ने उना के पंडोगा में और द्योगे क्षेत्र बिक्सित करने के लिए मिट्टी हटाने के नाम पर ही ख़च कर डाला था, उन्होंने कहा कि यदि कॉंग्रेस परदेश में निवेश की पिरोधी नहीं है तो फ इंबेस्टर मीट के मुद्य पर विपक्ष का शोर्शराबा केबल राजनीतिक लाब लेने तक सिमित है, उन्होंने कहा कि विपक्ष राजनीती जरूर करें मगर जब परदेश के विकास की बात हो तो राजनीती को थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया जाए, उन्होंने क कि सरकार ग्लोबल इंबेस्टर मीट का खर्श देने को तयार है क्योंकि हमने चुपाया कुछ भी नहीं और देश के प्रमुक जो है इंबेस्टर जो है यहां पर शरीक हुए जबकि इंबेस्टर एक भी नहीं ले पाए बिधान सबा में पठानिया दोरा उठायेगे सरकार की इंबेस्टर मीट के मुद्दे को लेकर नेता विबक्ष चर्चा में भी शामिल ना होकर भाग रहे हैं हुए हजार क्रोड़ पर के मोई उसाइन हुए आपने दो बानवे रिपेग ही नहीं की और उसके बाद है यह इस बात को इंशोर किया कि आप टोटल खर्चा 23 कोड़ का है जिसमें से 14 कोड़ पर हमें ग्रांटिंग डेट मिल रही है केवल 12 कोड़ पर खर्च करके हमने इत अगर वह इंडर्स्री थे और जाल में काला था विधानसवा गया तर भागे क्यों बाहर पर स्कूर्स करेंगे तो जीत क्या विधानसवा की वाएं बहार ही बैठी है अगली बार तो लोगों वैसे आपको पठाई देना बार तो बहतर ही होता कि अभी जो मोक्य मेला हुआ अगर विधानसवा में आप अपनी चर्षा करते हैं अपनी बात लगते हैं प्रह के बाद